तो आज मेरे पास यहाँ पर एसुस की टप से एसुस वियो बुक 16X लाप्तॉप है जो कि एक बहुत ही बैतरीन 16 इंच की डिस्प्रे के साथ होता है कैसे इसकी परफॉर्मेंस से ओवरॉल सारी चीज़े हम लोग इस वीडियो के देर बात करेंगे और देखिएगे क्या यह वर्थ ही टै कि आपको पायँ करना चाए नहीं करना कैं सब कुछ देखेंगे तो चली एक स्टार्ट करने मेरा आम schemes commen in तेख Chi's लगय Get o लाइक क्मेंन सीस्ट्रेप शिरबाद मेंकोड में एक चीज़ कर सकतो तो innovation laptop store visit करना चाहिए आप लोगो laptop चाहिए नया PC बिल्ड करना है या फिर आप लोगो कोई भी accessories चाहिए होता है या फिर laptop की after sales service भी चाहिए वह सारे चीज़े भी प्रवाइड करवा देता है और no cost यह मैं भी आप लोग को यहां पर laptop भी मिल जाती है जाके देखो अगर आप लोग को वहां से आप लोग सारे डीटेल्स दी गई है जहां से आप लोग को बना देता है इसका जो डिजाइन फिनिश है मुझे सही लगा तो अगर साइड की बात करें तो यहां पर आप लोग को थोरा curved design मिल जाता है जिसके मतलब से यह थोरा slim looking मिलता है और यहां पर अलग अलग ports मिलती है बैक साइड की बात करें तो rubber grips आप लोग को उपर के साइड में और नीचे में दो rubber grips मिलती है और पीछे आप लोग को सिंगल fan setup मिलती है अलोंग विदाट यहां वेंट की cutout है जिसके मतलब से airflow असानी से यहां पर हो जाएगा और यहां पर पीछे के side bear जो display के पीछे है उसके अंदर भी आप लोग को air vents मिल जाती है जो की बहुत बढ़िया है और अगर मैं बात करो इसकी overall build की तो देखो यहां पर दिखने में यह लग रहा है कि यह fully एक metal build वाली laptop है बट है नहीं यहां पर आप लोग को जो है ना बहुत ही high quality ABS plastic का use किया गया है और दिखने में आप लोग को metallic shine look के provide करता है जो कि मुझे सही लगा पीछे में आप लोग को फिर से यहां पर ABS plastic ही provide करवा दिया जाता है तो अभी laptop को अग इसको इस तरीके से खोल सकते हो और आसाने चीश को यूज करना है कर सकते हो तो उस पर भी आप लोग कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली तो hinge quality मुझे सही लगा अगर मैं बात करो display flex की तो display दिखुए ज्यादा flex नहीं करता यहां पर मोटा साप लोग को थूरा display मिल चाता है यहां पर अलग-अलग चीज आलग-अलग parts में आप यूज करना चाहते हो तो यहां पर काम में आता है stock market trading वगड़ा करते हो तो वहां पर आप लोग एक बड़ा screen होता है तो अच्छा काम में आ चाता है तो 16-inch बहुत ही सही size है अगर आप लोग basic task करते हो, coding करते हो या फि यहां पर साथ चीज ही मिल जाती है, along with that यहां पर आप लोग बगड़ा करना है उसके purpose के लिए यूज कर सकते हो, along with that यहां पर glass trackpad यूज के गए जिसके मतद से आप लोग बहुत ही अच्छी experience आएगी, जब इसको click बगड़ा करोगे, यहां पर touch responses की अच्छी है, gesture support वगर यहां पर आसानी से कर जाता है, but इस budget में इस तरीकी के trackpad मुझे बहुत सही लगा, अगर आप लोग यहां पर trackpad यूज करता हो, तो आपको कोई भी दिक्कत ने आगा, but better experience के लिए एक Bluetooth mouse खरीद लेना बड़िया experience आएगा, वीडियो में आगे मेंने से पहले यहां पर आपको डिस्प्ले स्क्रीन के अंदर दिखाई दे रहा होगा, यह वाला जो मॉडल है मेरे पास, यह Ryzen 5 5600H के साथ आता है, 16GB के RAM है इसके अंदर, 500 RGB के SSD हमें मिल जाती है, along with that इसके अंदर आप लोग MS Office भी मिलेगा, और यहां पर Alexa inbuilt support भी है, तो वो दोनों चीजे भी आ पर भी दे देगा, इसवाए laptop के अंदर है, 6 code और बाड़ा थ्रेट तो आप लोगों बहतर ही, जो है multitasking performance तो obviously करवा देगा, चलिए एक एक करके सारे चीजे हम लोग देख लेते हैं, फर्स्ट यह अपर डिस्प्ले से स्टार्ट करते हैं, और डिस्पली की बात करी है, यह यहां पर अगर color gamut की बात करें, तो यहां पर 62% की sRGB आप पकड़ के चल सकते हो, मतलब 45% की NTSC आप लोगों मिलती है, color reproduction यहां पर ठीक ठाक आप लोगों provide करें देगा, बट color accurate काम के लिए इसको use ना करें, तो better है, आप जो है, इसके बजाए एक color accurate monitor भी लगागी, यह अलग alternative laptops देख से, तो यह उतना color accurate नहीं है, बट अगर आप लोग content consume करते हो, अगर आप लोगो हलके फुल के जो इना office task करनी है, आपको coding वह रहा करनी है, तो यह sufficient है, इसके अलावा आपको कोई भी 100% SRGB वाली display नहीं चाहिए होगी, but photoshop related काम करते हो, color accurate काम आपको अगर आपको चाहिए, तो यह display perfect है, जिसका size छोटा नहीं है, तो आपको जे बड़ा बड़िया experience करके देदेगा, तो अभी ports के अगर बात करें, तो यहाँ पर right side के अगर बात करते है, तो first यहाँ डीसी इन का में port मिलता है, then यहाँ पर HDMI का एक port मिलेगा, then USB 3.0 की 2 port आप 2 LED indicator से, along with that यहाँ पर आप लोगो air outlet bend भी एक मिल जाता है, तो यहाँ पर thermal design की बात करें, तो यहाँ पर air outlet जोए, एक display के नीची आप लोगो मिलेगी, और जोए एक आप लोगो left side में भी देखने को मिल जाती है, तो दो आप लोगो outlet मिलेगी और intake के लिए नीची के side में आ air intake होता है, तो यहाँ पर thermal performance की बात करें, तो यहाँ पर thermal performance जोए है, यह कभी कबार यह laptop 90 degree भी touch कर जाता है, क्योंकि यहाँ पर single fan setup है, बट यह जल्दी-जल्दी cool down भी हो जाता है, तो उस पर आप लोगो परिशानी करने की ज़रूरत नहीं कि यह गड़ाँ हो गया है, बह करते हो, तब जाके यह बहुत जाता है, बट यह जल्दी-जल्दी cool down हो जाता है, तो उस पर आप लोगो घबरानी की उतनी जाता है, जरूरत नहीं, make sure करना कि आप थोरा height इसको बना के रखें, जिसके मतलब से air flow अच्छी तरीके से हो, एक cooling pad भी आप लोग भी यूज़ क काम करता है, तो अभी हमें upgrade options की बात करते हैं, तो upgrade options की बात करते हैं, तो first RAM की बात करते है, RAM देखो यहाँ यहाँ पे 3200 MHz की आप लोगो RAM यह प्रवाइड करके देता है, मेरे पास जो model है, 16GB का है, 8 x 2 की configuration है, मतलब यहाँ दो-दो slots है, जो की occupied है, अल्रेडी 88GB की, तो अ यहाँ पे आप SSD को upgrade करके उसको replace कर सकते हो, यहाँ फिर आप externally कोई भी upgrade करने करके, obviously आपकी hard drive को extend करना है, कर सकते हो, वो चीज़ था, बट अदिशनल कोई भी HDD या SSD slot यहाँ पे नहीं मिलता है, तो connectivity की बात करें, तो connectivity में Bluetooth 5.1 की support आप लोगो मिलेगी, along with that यहाँ पे Wi-Fi 6 का भी support आपको मिल जाता है, जो कि बहुत बढ़िया आपको internet speed provide करें देखा, उसके regarding मुझे तो कोई भी issue नहीं या आप भी use करोगे, तो उसके कोई दोहराय आपको नहीं आएगा, उसके बात करें, यहाँ पे speaker की बात करें, यहाँ आप लोगो 2 watt की bottom fighting speaker आप लोगो इसके speaker के वरोसे मत रहना, तो यह चीज़ ध्यान रखना, तो अभी typing experience की बात करें, तो देखें है, यहाँ पे typing experience बहुत दा सही है, travel distance भी इसके सही है, यहाँ पे low lit condition में आप आसाई से इसको use करते हो, backlit keyboard है, यहाँ तीन level तक आप लोग brightness को control करते है, low, medium, high and then off mode आप with it full size keyboard है, अगर आप लोगों की बात करते है, तो यहाँ पे बैटरी की बात करते हैं, तो इस वाले laptop की बैटरी लाई बहुत ज़्याँ सही है, यहाँ मैंने PCMark 10 के अंदर यहाँ बैटरी टेस्ट किया था, वहाँ पे directly 10 घंडे के आसपस बैटरी लाई दिया, और यहाँ प तो मुझे वैसा कुछ performance मिला, जो कि बहुत ज़्याँ इंपकेवल है, अगर मैं normal day-to-day task में इसको यूस करता हूँ, जैसकि web browsing करना है, यहाँ पे tools पर यूस करना है, heavy task में कुछ नहीं करने वाला है, तो यह 6 घंटे प्लस आसानी से दे देगा, बट अगर आप लोग यहा बात करते हैं, यह लग बग देर घंटी के आसपास full charge कहोने में लग जाता है, और यहाँ पे 90W के आप लोगो charger मिल जाती है, तो आप लोग आसानी से इसको charge बगर करना है, इसको carry case दो, छोटा सा ही है, 90Wh का उतना बलकि आप लोग adapter नहीं मिलता है, तो यह चीज था, तो य lighting condition में यह directly में record कर रहा हूँ, कोई भी editing होए रहा है, यहाँ पे जो microphone के audio quality है, वो भी आप लोग यहाँ पे सुन पार हो, यह बालग-अलग microphone mode भी आप लोगो मिल जाता है, जब AI noise cancellation का feature भी यूज कर सकते हो, अगर आप चाहते हो, जो कि My Asus application के अंदर आपको मिल जाती है, और यह जो वीडियो है, यहाँ पे 30 fps तक सपोर्ट करता है, 720p का webcam को मिलता है, और कुछ ऐसी यह आप लोग को वीडियो है, कि हाँ, वीडियो calling वहरा के लिए है, ठीक है, आप लोग इसको यूज कर सकते हो, उसको security purpose के लिए यहाँ पे दो चीज़े में मिल जाती है, एक त दूसरी चीज़, यहाँ पे आप लोग को एक fingerprint sensor भी मिलता है, जिसके मतलब से अगर आप इस laptop को on करते हो, तो यह पे fingerprint से आप लोग उसको control कर सकते हो, यह भी अगर आपका उंगली ना हो, तो यह on नहीं होगा, उसका मतलब आपका उंगली को यह काट सकता है, just kidding, तो यह द कर लिया था, और यहाँ पे जो performance mode था, वो भी enabled था, और यहाँ पे जो laptop था, वो tabletop के अंदर used किया था, और यहाँ पे कोई भी cooling pad पगरा मैंने used नहीं किया, तो चली एक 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 result देखते, तो first मैंने यह पे test किया हो, जो कि है blender test, तो blender test के अंदर मुझे यहाँ पे monster, junk shop और classroom में कुछ ऐसा result मिलता है, जो कि आप लोग यहाँ पे screen पे देख पा रहे हो, next मैंने test के यहाँ पे Cinebench R15, जहाँ पे मुझे जो openGL का score मिला, 80.22 fps, और CPU की score 1414cb, और CPU के single core की बात करें, यहाँ पे 222cb score मिला, next test मैंने किया Cinebench R23, जहाँ पे multi core का performance मुझे 8625 मिला, और single core 13 370 point मिला, और then यहाँ पे मैंने crystal disc mark भी try किया, जहाँ पे, जो read write speed आप लोग खुद देख पारे हो, कैसी है, इस SSD की, जो कि आप लोग को यहाँ पे पूरा दिखाई दे रहे है, आप pause करके सारे details देख सकते हो, next मैंने यहाँ पे try किया PC Mark 10, जहाँ पे जो सारे essential application होगी, productive application digital content creation, सारे result मैंने यहाँ पे test किया, जो आप लोग pause करके देख सकते हो, but यहाँ overall score की बात करे, वो मुझे मिला 575, यह तो gaming laptop है नहीं, but मैंने यहाँ 3D Mark का भी test यहाँ पे किया, जो की sky driver है, उसका score मैंने यहाँ पे fetch किया, जो मुझे 11,578 मिला, और physics score यहाँ पे 15,142, और combined 9 score की बात करें, वो 10,919 मिला, और यहाँ पे gaming performance मैं आप लोग साथ आगे शेयर करूँगा, कि कैसी इसकी real life gaming performance आपको मिलती है, तो अभी मैं real life scenario की बात करूँ, तो देखे है, यहाँ पे अगर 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 यहाँ आप 8K clip चलाने की कोशिश करता है, तो यह handle नहीं कर सकता, YouTube के अंदर मैंने 2 4K clip एक साथ चलाई थी, तो यहाँ पे असाइशी चल रहा था, तो थोड़ा वो lag करने लगा था, तो इस तरीके से यह काम करता है, 4K clip अगर ओनलाइन आप लोग यहाँ पे रन करते हो, तो कुछ दिख्कत आती है, simultaneously, अगर एक clip रन करते हो, तो समाल लेता है, आपको कोई भी दिख्कत ने आगा, और 4K 30fps तक भी यह समाल लेता है, तो थोड़ा रेंडरिंग टाइम जादा लेता है, तो यह लैक करेगा, आपको बहुत दिख्कत देने वाला है, तो यह चीज़ ध्यान रखना है, प्रोक्सी वेरा लगा तो जुगार क यहां पर कर सकते हैं, तो यह चीज़ ध्यान रखना, अगर आप लोग हलके फूल के जीप्यू की नीट है, तो आप आसाने से कर सकते हैं, तो कोई भी प्रोग्रामिंग लेंगज यहां पर सीखना है, आप कर सकते हैं, इस पर दिक्कत नहीं आगा, बड़ा स्क्रीन है, GTA 5 और एक Valorant, तो GTA 5 की बात करें, तो यहां पर नॉर्मल सेटिंग जो था, यहां पर वेडी हाई, हाई, यहां पर कुछ प्रिसेट था, जो कि आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हो, और यहां पर जो FPS मुझे मिला, यह एराउंड 47-50 FPS के एराउंड वो रिवाल्व करना तो बड़िया आप लोगो gaming experience भी करवा देता है, तो gaming के मामल में भी, अगर आप casually gaming कभी कबार करना तो असनी से कर सकते हूँ, यहां पर ऐसा नहीं कि gaming नहीं करवाएगा, हाँ, gaming आप कर सकते हूँ इसके अंदर, दूसरा गेम जो था, वो Valorant, जो मैंने ट्राई के, यहां low preset quality में test किया था, और जो resolution यहां आप लोगो स्क्रीन पर देख पारे हो, और कुछ ऐसा में result मिला, यहां पर 130-140 on an average जो यह revolve कर रहा था, तो हाँ यह भी आप लोग enjoy करना है कर सकते हो, CSGO टाइप की game आप को खेलना है, वो भी आप यहां पर खेल पाओगे, उस पर दिक्क लगा, display sizes की बड़ी है, अगर आप लोग ट्रेडर हो, coding करते हो, office task करना है, आप लोग को, यहां पर excel पर यूज करते हो, तो आपको एक बड़ा display बहुत है, यहां पर अगर आप लोग टाइपिंग बड़ा भी करते हो, तो उसके लिए भी यह laptop अच्छी है, इसकी pricing की बात करता हूँ, अगर आप लोग फोटो एटिंग बहुत ज़्यादा, color accurate काम वगरा करते हो, तो उसके लिए laptop है नहीं, अगर आप लोग gaming वगरा करना सेकते हो, तो यह laptop आप avoid कर सेकते हो, इसके अलावा अब अलग gaming laptop 60,000 से start होता है, वहां से आप लोग कोई भी laptop चूज करना ह कर सकते हो, वह भी मैं description box में add कर दूँगा, कौन सा laptop आप ले सकते हो, इन gaming series, जिसके मदज़र लोग gaming performance अच्छा मिलेगा, तो कैसा लगा यह वीडियो नीचे comment सेक्री में जरूरू बताना, और अगर यह वीडियो आपको पसंद आया, तो like, comment, subscribe, share करना, मत भूलना, और मिल